नमस्कार भाइयों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं आपका दोस्त mohit pareek और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल bikaner birds information। जो आपको सामने लवबर्ड्स का पिंजरा दिखाई दे रहा है, जिसमें पांच जोड़े लवबर्ड्स के रख रखे हैं, इनकी आज ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखेंगे और मैं ही आपके साथ ही ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखूंगा। जिस वक्त इन्होंने अंडे ले किए थे उस वक्त भी मैंने आपके साथ ही ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखी थी, जिसकी आपके साथ ही अब ब्रीडिंग प्रोग्रेस देख रहा हूँ। मुझे इंतज़ार है कि लवबर्ड्स के कब बच्चे निकलें और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि होता ऐसे है कि लवबर्ड्स जब पहली ब्रीडिंग करते हैं और दूसरी ब्रीडिंग करते हैं, ख़ास तौर पे इन दो ब्रीडिंग में देखा जाता है कि लवबर्ड्स या तो अपने अंडों में से बच्चे नहीं निकालते और कुछ लवबर्ड्स अगर बच्चे निकाल लेते हैं तो उनमें से कुछ लवबर्ड्स अपने बच्चों को सही तरीके से फीड नहीं करवा पाते हैं। इनमें से कुछ ही लवबर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि पहली और दूसरी ब्रीड में अपने बच्चों को अच्छी तरीके से पाल लेते हैं। तो वैसे फिर भी इंतज़ार है कि लवबर्ड्स के बच्चे निकले या नहीं निकले, तो आपके साथ ही जो है ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि 10 दिन जो है मैं अपने सेटअप पे नहीं था, सेटअप से बाहर गया हुआ था, तो मेरा जो भाई है वही बर्ड की देखरेख करता था, तो इस कारण से जो है मैं लवबर्ड्स की ब्रीडिंग प्रोग्रेस नहीं देख पाया। तो आप जो है ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखते हैं। आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ब्रीडिंग प्रोग्रेस कैसी लगी। इसके अलावा इन पांच जोड़ों की तो ब्रीडिंग देखेंगे ही, और इसके साथ में मैंने पांच जोड़े सेपरेट cage में और लगा रखे हैं, उनकी भी ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखेंगे। तो इन सभी लवबर्ड्स की ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखते हैं। अब अंदर चलते हैं और ब्रीडिंग प्रोग्रेस शुरू करते हैं। तो अब आ चुके हैं पिंजरे के अंदर और ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले ही मटकी में देखते हैं तो मुझे कुछ बच्चे दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ, इसके अंदर चार बच्चे हैं और दो अंडे हैं। तो ब्रीडिंग प्रोग्रेस की जो है वो शुरुआत तो काफ़ी अच्छी हुई है। तो आप देख सकते हैं चार बच्चे हैं और दो अंडे हैं। मुझे अंडे भी सही लग रहे हैं, हो सकता है कि इनमें से भी बच्चे निकले, क्योंकि जो लास्ट बच्चा है वो काफ़ी छोटा है। और इसके अलावा जो फीमेल है वो लुटिनो की है और जो मेल है वो रोजी का है। और आप देख सकते हैं सारे ही बच्चे ब्लैक आइज हैं। इनके आंखों का कलर देखें आप, ब्लैक कलर जब होता है इसका मतलब ब्लैक आइज है, और जब रेड होता है इसका मतलब रेड आइज है। अब जैसे जो नॉन रिंग लवबर्ड्स होते हैं उनमें जो रोजी लवबर्ड्स होता है वो वाइल्ड लवबर्ड कहलाता है। तो आप वाइल्ड लवबर्ड का पेड़ अगर किसी भी लवबर्ड्स के साथ लगाते हैं तो आपको देखने में मिलेगा कि आपको जो है वाइल्ड ही बच्चे मिले। तो इस तरीके से ये सारे ही पेड़ अपने आप लगे थे, मैंने नहीं लगाए थे। और कहते हैं कि अपने आप जो जोड़े लगते हैं वो काफ़ी अच्छी ब्रीडिंग करते हैं, लंबे टाइम तक ब्रीडिंग करते हैं। अब देखते हैं अगली मटकी में, तो इस मटकी में एक ही अंडा है। तो पहले भी हमने देखा था कि इसमें एक ही अंडा था और अभी एक अंडा है। इसका मतलब कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जो कि जो है वो पहली ब्रीड में एक दो अंडे भी देते हैं। अब उम्मीद करेंगे नेक्स्ट क्लच में अच्छी ब्रीडिंग हो और जो है वो ज़्यादा अंडे आए, बच्चे भी निकलें।
अब तीसरी मटकी के अंदर देखते हैं तो इसके अंदर चार अंडे हैं और मुझे चारों ही अंडे ख़राब लग रहे हैं, क्योंकि इतने टाइम में बच्चे निकल जाने चाहिए थे, लेकिन अभी तक बच्चे नहीं निकले। तो देखते हैं, चार पाँच दिन और वेट करते हैं, अगर नहीं निकलते तो फिर अंडों को फेंक देंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा था कि लवबर्ड्स में जो है वो ज़्यादातर देखा जाता है कि पहली और दूसरी ब्रीड जो है वो ख़राब होती है। और चौथी मटकी में देखते हैं तो इसमें तीन अंडे आ चुके हैं और जब पिछला जो है वो वीडियो बनाया था उस वक्त अंडे नहीं आए थे, सिर्फ फीमेल अंदर जा रही थी। इनमें जो है हो सकता है कि बच्चे निकले, क्योंकि ये जो अंडे हैं ये बाद में दिए थे और हो सकता है कि इनके 21 से 22 दिन अभी पूरे हुए नहीं हैं। वैसे लवबर्ड्स के 21 से 25 दिन में जो है वो बच्चे निकल जाते हैं। और इसके अलावा जो है पांचवी मटकी में देखते हैं तो इसमें जो है फीमेल अंडों के ऊपर बैठी हुई है और पांच अंडे मेरे को दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा मेरे को दिखाई दे रहा है कि इसमें एक बच्चा भी है जो कि मर गया है, हो सकता है कि वो बच्चा ही है। अब चलते हैं सेपरेट केजेस की तरफ और उसकी भी ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखते हैं। उनमें जो पेड़ रखे हुए हैं उनकी ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखते हैं। तो ये सेपरेट केजेस हैं, आप देख सकते हैं इनमें पांच जोड़े मैंने लगा रखे हैं और ये जो है वो काफ़ी टाइम से ब्रीडिंग कर रहे हैं और काफ़ी अच्छी भी ब्रीडिंग कर रहे हैं। लेकिन अभी जो आपने जो है वो पांच पेड़ देखे हैं उनकी फर्स्ट ब्रीडिंग है। तो इसके अलावा पास में कुछ पट्ठे भी पड़े हुए हैं और इनमें से कुछ पट्ठे मैंने अपने दोस्त को दे दिए हैं और ये भी पट्ठे जो है मैं अपने दोस्त को दे दूंगा। और इसके अलावा अब ब्रीडिंग शुरू करते हैं, इनकी भी देखते हैं। तो सबसे पहले इस ऊपर वाले बॉक्स की ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखते हैं। ये जो है वो रोजी पीच पेस का जोड़ा है, मेल भी रोजी पीच पेस है, फीमेल भी रोजी पीच पेस है। तो इसने जो है वो अंडे रख दिए हैं, ये आप देखें अंडे रख दिए हैं और जब भी बच्चे निकलेंगे तब भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और अब जो है वो देखते हैं इसके नीचे वाले बॉक्स में, तो इसमें लुटिनो पीच पेस की फीमेल है और लुटिनो पीच पेस का ही मेल है। ये जोड़े मैंने ही लगाए थे और इसने भी जो है वो अंडे रख दिए हैं। अब देखते हैं ऊपर वाले जो है ब्रीडिंग बॉक्स में, तो इसका जो मेल है ये ओपलाइन है ऑरेंज हुड का। तो इसके नीचे देखते हैं तो मुझे चार बच्चे दिखाई दे रहे हैं और फीमेल अंदर ही बैठी हुई है। तो चार में से तीन बच्चे तो जो है वो लुटिनो के हैं, मैंने शिफ्ट किए थे, और एक ही बच्चा जो है वो रोजी का है। अब देखेंगे कि ये जो है ओपलाइन का होता है या पीच फेस का होता है। मुझे पीच फेस लग रहा है। और जो तीन बच्चे लुटिनो के हैं वो आप देख सकते हैं, टोटल चार बच्चे हैं। और ये जोड़ा अपने बच्चों को काफ़ी अच्छी तरीके से पालता है। अब देखते हैं इसके नीचे वाले ब्रीडिंग बॉक्स में, तो ये जो जोड़ा है ये काफ़ी जल्दी डिस्टर्ब हो जाता है, तो इसे ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। मुझे एक अंडा दिखाई दे रहा है, हो सकता है कि जो है इसने और भी अंडे रख रखे हों, मेल फीमेल दोनों अंदर ही हैं।
और इसके अलावा एक जोड़ा मैंने नीचे सेट किया है ओपलाइन के साथ में, तो इसका भी जोड़ा लग गया है। हो सकता है कि काफ़ी जल्द ये भी अंडे दे दें। तो ये थी छोटी सी ब्रीडिंग प्रोग्रेस। तो आपको ब्रीडिंग प्रोग्रेस कैसी लगी है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो अच्छे लग रहे हैं, वीडियो पसंद आते हैं, तो आप चैनल के सदस्य बन सकते हैं। चैनल के सदस्य बनने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, इससे आप चैनल के सदस्य बन जाएंगे। और जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन तक सबसे पहले आएगी और आप वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। तो चलते हैं, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक बाय बाय। अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड का ख्याल रखें।